शुक्रवार की सुबह सडग हादसे में एक बुजुर्ग की मौत हो गई जबकि दो अन्य गंभीर रुप से जखमी हो गए मामला बिहटा सर मेराटू लेन के रहुई थानाक्षेत्र अंतरगत भंडारी गाम के समीप की है मृतक की पहचान रहुई थानाक्षेत्र के दौलत पुर गाव निवासी स्वर्गिय बैजू पंडित के साथ वर्शिय पुत्र राजेंद्र पंडित के रूप में की गई है वहीं इस घटना में राजेंद्र पंडित का पुत्र मनीश कुमार एवं पडोसी रामकृष्ण पंडित का पुत्र मिथलेश कुमार कंभीर रूप से जखमी हो गया है जिसे इलाज के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल में भरती कराया गया है जहां से प्राथमिक उपचार के बाद हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है मृतक के परिजन ने बताया कि मनीश कुमार गाम से इरिक्षा पर सवार होकर अपने बीमार पिता के इलाज को लेकर बिहार शरीफ जा रहा था तब ही भंडारी गाम के समीब को कोहरे के कारण अग्यात ट्रक टकर मारते हुए फरार हो गया इस हादसे में राजेंद्र पंडित की घटना स्थल पर ही मौत हो गई जबकि मिथिलेश कुमार एवं मनीश कुमार गंभीर रूप से जखमी हो गया उन लोगों को स्थानिय लोगों के द्वारा घटना की जानकारी मिले टकर इतनी जबरदस्ती की इरिक्षा के पर खच्चे और गए वहीं सड़क हादसे की सूचना पर पहुंची स्थानिय पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल भेज दिया रहुई थाना अध्यक्ष नंदन कुमार ने बताया कि आवेदन मिलने पर अग्रिम कारवाई की जाएगी फिलहाल पुलिस मामले की जाँच में जुट गई है घायलों को बेहतर इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर किया गया है फोक दिया यही है दुर घटना और जिसमें क्या मौत हो गया इनको राजेंदर पंडित को मौत हो गया है और दोगो जक्मी एगो तो जादा मेर्जनसी में है तो फिलाल अभी ठीक है तमारे कुहाता करो लिए बहुत कुहासा है बहुत कुहासा था उसमें क्या नाम आपका मेरा नाम चंदन कुमार हुआ है तो अचानक कुहासा करण क्रक माधिया था कहां पी घटना हुआ यह भेंडारी के आप पास में हुआ है तो आप लोगों को सुषना कैसे मिली हम लोग का दोस्ता ओफोन किया कैसे हो गया है दौलत ने के लिए ताम लोग आए तो तीन में से एक ठोका डेट हो गया है तिन पीता जी का का पीता जी थे इनको दिखाने जा रहे है अचा उनका क्या नाम हुआ जदिंदर पंडिश अच्छा ट्रेकॉला फरार आपका क्या नब मेरा नाम राकेश कुमार का अब गाउं के हम गाउं की है